जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, इस समय पितृपक्ष चल रहा है। पंद्रह दिन पहले आए पितरों को इस अमावस्या के दिन विदा किया जाता है, इसलिए इसे पितृ अमावस्या विसर्जन कहा जाता है। इस दिन से पितृपक्ष समाप्त होते हैं। माना जाता है कि पितृ विसर्जन अमावस्या के दिन अगर पितृ दोष से मुक्ति पाने के लिए उपाय किए जाएं तो वो बहुत ही कारगर उपाय होते हैं। पितृपक्ष के अंतिम दिन को सर्वपितृ अमावस्या कहा जाता है। इस साल सर्वपितृ अमावस्या 17 सितंबर बृहस्पतिवार के दिन है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या को ही सर्वपितृ अमावस्या होती है। पितृ अमावस्या के दिन पितृदोष निवारण के उपाय करने से वो जल्दी फल देने वाले साबित होते हैं। जिनके घर में सालों से मांगलिक कार्यक्रम नहीं हुए हैं और पुत्र प्राप्ति की इच्छा हो, उन्हें पितृदोष निवारण के लिए उपाय ज़रूर करने चाहिए। दोस्तों, जब श्राद्ध शुरू होते हैं तो मृत्यु लोक से पितृ धरती लोक में अपनी संतानों से मिलने आते हैं और अश्विन माह की अमावस्या के दिन वे वापस अपने लोक में लौट जाते हैं। माना जाता है कि जो व्यक्ति श्रद्धा और विश्वास से अपने पितरों को नमन करता है, उन्हें विदा करता है, उनके घर में सुख शांति बनी रहती है। सर्वपितृ अमावस्या के दिन पितरों की शांति के लिए और उनका आशीर्वाद पाने के लिए गीता के सातवें अध्याय का पाठ करने का विधान है। इस दिन पीपल की सेवा और पूजा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, बात करते हैं कि पितृ अमावस्या के दिन, सर्वपितृ अमावस्या के दिन आपको कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे आपके घर में सुख शांति बनी रहे, आपके पितृ दोष खत्म हो जाएं। पितृ विसर्जन अमावस्या की शाम को पितरों के लिए नियमित भोजन बनाकर एक पत्तल में रखें, फिर इस भोजन को किसी वृद्ध को खिलाएं या फिर पीपल या बबूल के पेड़ के नीचे पेड़ की जड़ में रख दें उस भोजन को। भोजन रखते समय ये प्रार्थना करें कि हे पितृदेव, आप ये भोजन खाकर तृप्त हो जाएं और हमारे घर से पितृदोष को दूर करें। ये उपाय करने के बाद पीछे मुड़कर बिल्कुल ना देखें। साथ ही एक दीपक जलाकर दक्षिण दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं। पीपल के नीचे आपको ये दीपक जलाना है। ध्यान रखें कि जब आप दीपक जलाएंगे तो दीपक जलाने के बाद आपको दक्षिण की तरफ मुख करके बैठना है, भगवान विष्णु का स्मरण करना है। तो दोस्तों, सर्व पितृ अमावस्या के दिन आप भी करें ये छोटा सा उपाय, आपके घर से हर दुख दोष दूर हो जाएगा और आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।